Good morning students, welcome back in our online class. Today is our Hindi term. So students, open your page number 107 of your कर्निवाल बुक. तो आज हम लोग कर्निवाल बुक में क्या पढ़ेंगे? A से अंगूर और A means कुछ नहीं. ठीक है? तो स्टार्ट करते हैं. अंग से अंगूर. अंग से अंगूर होता है बच्चों है ना? अंगूर कैसा होता है? ये मिठा मिठा खटा खटा होता है और बहुत ही यम्मी होता है. अग से अंगूर अब लिखते कैसे हैं हम यह देखते हैं सबसे पहले एक कर्व लाइन फिर एक स्लिपिंग लाइन फिर यह स्टेंडिंग लाइन यह स्लिपिंग लाइन और ऊपर चोटा सा बिंदी यह हो गया हमारा अंग से अंगूर ठीक है तो अंग से अंगूर होता है है ना यह रहा अंग से अंगूर का पिक्चर अंगूर ऐसा होता है इसे हम लोग अंगूर कहते हैं और इसका स्टार्टिंग अंग से होता है अब देखते हैं अंग को और एक बार फिर से कैसे बनता है एक sleeping line, एक standing line और ये last में एक और sleeping line और उपर एक छोटा सा बिंदी ये बन गया हमारा अंग से अंगूर है ना इस तरीके से हमारा बन जाएगा अंग से अंगूर अब next page पे चलते हैं अब ये है अह मेंस कुछ नहीं अह मेंस क्या होता है बच्चों अह मेंस कुछ नहीं होता है अह मेंस खाली होता है ये अह मेंस कुछ नहीं अब अहक बनाते कैसे है एक curve line एक और curve line एक sleeping line ये standing line और फिर से ये एक और sleeping line और यहाँ पर एक एक बिंदी है ना ये बन गया हमारा आहा आहा में कुछ नहीं होता है एक बार फिट से बनाते हैं हम लोग एक कर्व लाइन उसके नीचे एक और कर्व लाइन स्लीपिंग लाइन स्टेंडिंग लाइन और एक और स्लीपिंग लाइन और उसके बगल में छोटे छोटे गोले बन जाएंगे ये बन गया हमारा आ से आहा आहा में कुछ नहीं है ना तो श्रेंट्स आप भी आंग से अंगूर और आहा में कुछ नहीं को कम्प्लेट कीजेग झाल, झाल.